So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करेंगे bandhan bank लिमिटेड के बारे में। सो गाइस, bandhan bank में अगर आप देखोगे तो स्टॉक में आपको एक अच्छा टारगेट मिल सकता है आने वाले कुछ टाइम में, और यहाँ पर स्टॉक अच्छे मोमेंटम के साथ यहाँ पर ऊपर की ओर जाता हुआ हमें नज़र आने वाला है। सो, आज की अगर बात करें तो स्टॉक में हमें कहीं ना कहीं गिरावट देखने को मिली, बट मंडे के जो इम्पोर्टेंट लेवल्स हैं, मंडे के जो आईएमपी लेवल्स हैं वो आज हम डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखना, और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट और चलते हैं bandhan bank लिमिटेड के ऊपर। सो गाइस, यहाँ पर आपके सामने bandhan bank लिमिटेड के लेवल्स हैं, और यहाँ पर अगर देखें तो स्टॉक इस पर्टिकुलर लेवल पे काफ़ी टाइम से सपोर्ट लेता हुआ हमें नज़र आ रहा है। वही अगर देखा जाए तो स्टॉक यहाँ से एक नीचे की ओर आया था, यहाँ पर आप देख सकते हो गाइस, स्टॉक यहाँ से नीचे आया और यहाँ पर एक इम्पोर्टेंट सपोर्ट लिया। सपोर्ट लेते से ही एक गैप अप हुआ, फिर ऊपर गया और इस गैप को फिल करने के लिए एक बड़ी कैंडल बनी। इस बड़ी कैंडल ने इस गैप को सडनली फिल कर दिया और स्टॉक फिर से यहाँ से ऊपर की ओर का एक रिवर्सल लगा। फिर स्टॉक इस पर्टिकुलर लेवल से एक रिजेक्शन लेके नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर यहाँ से रिजेक्शन लिया, फिर नीचे आया, फिर नीचे आया। तो गाइस यहाँ पर ये जो लेवल है, ये पूरा जो लेवल है, ये एक आईएमपी सपोर्ट लेवल हम इसे कह सकते हैं। एक आईएमपी सपोर्ट लेवल है, तो यहाँ पर सपोर्ट लेता हुआ स्टॉक यहाँ पर आगे बढ़ रहा है, कंसोलिडेट कर रहा है। तो एक चीज़ अगर मैं कहूँ तो यहाँ पे अगर इस पर्टिकुलर लेवल पे, क्योंकि ऑलरेडी ये काफ़ी टाइम से रिजेक्शन इस लेवल पे ले रहा है, तो इस लेवल को अगर ये ब्रेक कर देता है तो एक अच्छा मोमेंटम आ सकता है ऊपर की ओर का। 280 से 281 रुपये तक स्टॉक ऊपर की ओर जाता हुआ हमें नज़र आने वाला है। सो, वही बात करें तो यहाँ पर आप इस लेवल को समझने की कोशिश करो, वही लेवल मैं बता रहा हूँ। तो एक रेंज यहाँ पर क्रिएट हो गई है, एक रेंज स्टॉक में क्रिएट हो गई है। तो यहाँ पर 275 के अराउंड अभी ये ट्रेड कर रहा है। तो यहाँ से एक सपोर्ट लेता हुआ शेयर ऊपर की ओर जा रहा है और यहाँ पर 286 रुपीज़ का लेवल हम आपको बता रहे हैं, 286 का टारगेट हम रख रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर यहाँ पे ह्यूज गैप डाउन हुआ था। बैंक निफ्टी पूरी तरीके से गिर गया था, ह्यूज गैप डाउन यहाँ पर हुआ। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि इस रेंज को ये ब्रेक करते से ही 285 या फिर 286 के अराउंड ये लेवल को अचीव करेगा ही करेगा, क्योंकि स्टॉक में हम पहले से ही काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव है।
स्टॉक इस पर्टिकुलर लेवल पे एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट पहले से ही यहाँ पर ले रहा है। यहाँ पे स्टॉक में सपोर्ट था, स्टॉक यहाँ से ऊपर की ओर गया, फिर स्टॉक ने सपोर्ट लिया, फिर स्टॉक ने सपोर्ट लिया, फिर सपोर्ट, फिर सपोर्ट। तो कई बार इस इम्पॉर्टेंट लेवल पे स्टॉक सपोर्ट ले रहा है। तो यहाँ से स्टॉक अगर देखें तो एक रेंज यहाँ से फिर से क्रिएट हो रही है। तो 350 के अराउंड का लेवल तो वही है, बट यहाँ पर हम टारगेट रख रहे हैं 400 का। 400 रुपीज़ का जो लेवल है वो इजी तरीके से स्टॉक अचीव कर सकता है। 400 का जो लेवल है वो इजी तरीके से अचीव हो सकता है। और 400 के लेवल के बाद जो टारगेट आपको मिलने वाला है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इन लेवल से स्टॉक में रिजेक्शन है। सेवन हंड्रेड एंड थ्री रुपीज़ के लेवल हमने टारगेट रखा है, एक बड़ा टारगेट है हमारा। फिर 600 के रुपीज़ से एक अप ब्रेक नीचे की ओर स्टॉक आया, तो यहाँ से रिजेक्शन, यहाँ से रिजेक्शंस, तो हम इसी लेवल का वेट कर रहे हैं कि कब ये 400 के लेवल को ब्रेक करता है और कब 700 तक जाएगा। तो 700 का जो लेवल है, जो टारगेट है, वो हम काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, हम इसे मान रहे हैं काफ़ी टाइम से। तो बिल्कुल ये लेवल अचीव हो गई होगा। तो गाइस साथ ही यहाँ पर अगर आप देखोगे तो bandhan bank में जो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े आपको नज़र आ रहे हैं वो यहाँ पर 80% जो लोग हैं स्टॉक में वो यहाँ पर आपको पॉजिटिव नज़र आएंगे। बिल्कुल 80% लोग पॉजिटिव है और 20% लोग हैं जो स्टॉक में आपको सेल करने के लिए यहाँ पर कह रहे हैं। बिल्कुल यहाँ पर 46 लाख के अराउंड की डिलीवरीज आ चुकेगी। आज स्टॉक में हमें गिरावट नजर आई। bandhan bank लिमिटेड आज गिरावट के साथ इसने क्लोजिंग दी है। दो सौ छिहत्तर रुपये के प्राइस पे स्टॉक ने आज क्लोजिंग दी। Two point fifty five rupees तक के स्टॉक में फॉल देखने को मिला zero point ninety two percent के हिसाब से। तो गाइस आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। आई होप आपको लेवल समझ में आए होंगे। वीडियो अच्छा लगा होगा वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.